चिराग बना Deepika की ढाल तो बाबा की ढाल बनी Deepika. जी हाँ, आपको बता दें स्टार प्लस का न्यू शो Dil Ko Tumse Pyaar Hua से लेकर आ गए हैं आप सबके लिए बड़ी अपडेट। जैसे कि आप सब जानते हैं, यहाँ पे चिराग और Deepika की शादी पूरी हो चुकी है। जान भी इंतजार कर रही है चिराग का कि जब चिराग आएगा तभी वो केक कट करेगी। यहाँ पे चिराग ने जानवी को बोला था कि मैं तुम्हें तुम्हारे बर्थडे पर बहुत बड़ा सरप्राइज दूंगा और जिसे देखकर तुम्हारे पैरों तले की जमीन ही खिसक जाएगी, और सही में ऐसा हुआ भी। चिराग और Deepika ने जैसे ही मित्तल हाउस में एंट्री करी, सबके होश उड़ गए, सबके पैरों तले जमीन खिसक गई। लावण्या तो पूरी डगमगाने लगी, लावण्या तो पूरे बेहोश होने के लिए तैयार बैठी थी। अब आपको बता दें, यहाँ पर आप आने वाले ट्रैक में देखने वाले हैं लावण्या की खरी खोटी सुनेगी Deepika. लेकिन यहाँ पर जो है जैसे ही लावण्या Deepika को मारने के लिए आती है तो उसी टाइम पे चिराग उसकी ढाल बनकर उसके आगे आके खड़ा हो जाता है। उससे बोलता है, अगर आप Deepika जी की बेइज्जती करेंगे इसका मतलब मेरी करेंगे। ये बात सच है कि मैं आपका बेटा हूँ और ये बात सच है कि ये भी मेरी वाइफ है और मैं इनकी बेइज्जती बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करूँगा। अब जिसके बाद में लावण्या ने इतना तक कह दिया, ठीक है आज से मेरा तुम्हारा कोई रिश्ता नहीं है चिराग मित्तल, तुम मेरे बेटे नहीं हो। यहाँ पर होती है अब जो है Deepika के बाबा की एंट्री, यहाँ पे जो है एंट्री होती है। और यहाँ पर आपको बता दें, एंट्री होने के बाद यहाँ पे लावण्या बड़े-बड़े सवाल करती है उसके बाबा से, उसको तरह-तरह की बातें सुनाती है। जैसे कि उसने Deepika को सुनाया था कि आपने मेरे बेटे को फंसाया, ये करा वो करा, मिलकर जो है उसको फंसाया है। अब आपको बता दें, यहाँ पे चिराग यही कहता नजर आ रहा है कि इन्होंने कुछ नहीं करा, जो करा मैंने करा है। लेकिन यहाँ पे जो है लावण्या चिराग को कुछ बोलने ही नहीं दे रही है। तो जिसके बाद में अब यहाँ पे लावण्या ने बड़ा कदम उठा दिया है। लावण्या ने जो है Deepika के बाबा पर हाथ उठाने लगी। जैसे ही उसने हाथ उठाया उसी टाइम पर यहाँ पर Deepika सामने आ गई, अपने बाबा की ढाल बनकर ये कहती नजर आई कि आप मेरे बाबा पे ऐसे हाथ नहीं उठा सकती हैं। तो अब बता दें आपको, कुल मिलाकर कहें तो यहाँ पे शो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। अब शो की असली कहानी शुरू होगी, क्योंकि वही लड़की उसके घर में बहू बनकर आई है जिस रंग से वो नफरत करती थी। यहाँ पे उसको अपनी बेटी की बातें भी याद आ रही है। उसकी बेटी ने कहा था कि एक ऐसे ही रंग की लड़की तुम्हारे घर की बहू बनेगी और आप उस वक्त कुछ नहीं कर पाएंगी। तो अब ये देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है कि अब आखिरकार आगे की कहानी में क्या नया आपको ट्विस्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पे Deepika कैसे हर कदम पर जो है, कैसे Deepika का साथ यहाँ पे चिराग देता नजर आएगा और जानवी का जो हाल हो रहा है, अब जब उसने चिराग और Deepika को एक साथ दूल्हा दुल्हन के रूप में देखा तो उसका बुरा हाल हो गया। यहाँ पर जो है जानवी की माँ शोभा लावण्या से रिक्वेस्ट कर रही है कि प्लीज आप मेरी बेटी के साथ ऐसा मत करो, क्योंकि यहाँ पे लावण्या उससे रिश्ता तोड़ती नजर आ रही है। वेल, देखना इंटरेस्टिंग होगा। आप कितने एक्साइटेड हैं अपकमिंग ट्रैक के लिए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी लेटेस्ट अपडेट के लिए। साथ ही हमें ये बताइए कि आप क्या चाहेंगे कि किस तरह से Deepika जो है यहाँ पे लावण्या का दिल जीते, क्योंकि यहाँ पे जब Deepika फेरे ले रही थी तब भी वो ये कहती कि मैं पूरी कोशिश करूंगी, मैं, मैं हर वो काम करूंगी जिससे मैं आपके परिवार का दिल जीत सकूं, जिस टाइम वो चिराग के साथ फेरे ले रही थी। तो देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है।